नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है SK Technology 30 चैनल में। चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे Hindustan Aeronautics Limited HAL के अंतर्गत यहां पर वर्कमैन और जूनियर ऑफिसर की वैकेंसी निकल कर आई है। तो इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल बात करेंगे, क्या योग्यताएं हैं, कैसे आपको अप्लाई करना है और बाकी इंफॉर्मेशन जानने वाले इस वीडियो में। तो अगर आप भी यहाँ पर अप्लाई करने की इच्छुक है तो आप ये वीडियो देखते रहिए। इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल में बताएंगे। यहाँ पर HAL Hindustan Aeronautics Limited, जैसा कि आपको पता होगा, अच्छी खासी कंपनी है। तो चलिए यहाँ पर वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले इसका ऑफिशियल नोटिस दिखा देते हैं, इसके बाद बात करेंगे कंप्लीट वैकेंसी के डिटेल की। तो यहाँ पर देख सकते हैं ऑफिशियल नोटिस के लिए आपको सबसे पहले इसके Official Website पर आना होगा, Hindustan Aeronautics Limited के Official Website पर। यहाँ पर मैं अभी कैरियर सेक्शन में आ चुका हूँ, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डायरेक्ट इस पेज पर आ सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर सबसे पहले आपको डिवीजन का नेम मिल जाएगा, टेक्निकल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट TTI के अंतर्गत वैकेंसी निकल कर आई। यहाँ पर देख सकते हैं जॉब पोजीशन इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगा। यहाँ पर इनपेलिंग फैसिलिटी मेंबर के रूप में आपको यहाँ पर ज्वाइनिंग मिलेगी। चलिए यहाँ पर देख सकते हैं डेट की बात कर लेते हैं तो 12 अगस्त 2020 की नोटिस जारी किया गया है। लास्ट डेट की बात कर लेते हैं 5 सितंबर 2020 इसका लास्ट डेट है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर देख सकते हैं तीन नोटिस मिलेंगे। तो सिंपली एक एक नोटिस की यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो सबसे पहला नोटिस है यहाँ पर आपको इस वैकेंसी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन की, और दूसरा नोटिस है यहाँ पर आपको बायोडाटा मतलब एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा, और तीसरा नोटिस जो है आपको इंक्लोजर मिल जाएगा, आपको वैकेंसी से रिलेटेड सब्जेक्ट मिल जाएंगे। तो चलिए यहाँ पर एक एक डिटेल बात करेंगे, एक एक पीडीएफ की। तो सबसे पहला पीडीएफ ओपन करके आपको वैकेंसी का डिटेल यहां पर दिखा देता हूं। दोस्तों यहां पर सबसे पहला ऑफिशियल नोटिस मैंने ओपन कर लिया, देख सकते हैं आपके सामने इस प्रकार से नोटिस ओपन हो जाएगा। यहां पर वैकेंसी की बात कर लेते हैं तो देख सकते हैं यहां पर आपको टेक्निकल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट HAL के अंतर्गत यहां पर आपको बुलाया गया वर्कमैन एंड जूनियर ऑफिसर के रूप में वैकेंसी निकल कर आई है। दोस्तों बता दें इस कंपनी की डिटेल थोड़ा सा, तो यहां पर देख सकते हैं आपको TTI के अंतर्गत यहां पर अप्रेंटिस कराया जाता है। यहां पर देख सकते हैं दो हज़ार से दो हज़ार के आसपास यहां पर अप्रेंटिस कराया जाता है। यहां पर देख सकते हैं आईटीआई के लिए, डिप्लोमा के लिए और ग्रेजुएट इंजीनियरिंग के लिए। तो यहां पर अच्छी खासी अप्रेंटिस की सुविधा मिलती है, लेकिन यहां पर अप्रेंटिस की वैकेंसी अभी नहीं निकल कर आई है। ये वर्कमैन और जूनियर ऑफिसर की वैकेंसी है। चलिए यहां पर नीचे आएंगे, आपको देख सकते हैं वैकेंसी से डिटेल यहां पर आपको मिल जाएगा, किस प्रकार की वैकेंसी है, किस प्रकार का देख सकते हैं। यहां पर आपको जो इंडस्ट्री से रिलेटेड इंडस्ट्री एक्सपर्ट, एकेडमी और इसके अलावा trade expert, field expert, retired person के लिए यहां पर वैकेंसी निकल कर आई है as a visiting faculty member के रूप में। चलिए यहां पर बात कर लेते हैं, यहां पर देख सकते हैं दो पार्टों में वैकेंसी को, दो टाइप की वैकेंसी। तो सबसे पहले यहां पर पहली जो वैकेंसी, इसके बारे में हम ज्यादा डिटेल बात नहीं करेंगे क्योंकि इसकी योग्यता में यहां पर 10 साल का एक्सपीरियंस मांगा गया, तो सिंपली 10 साल का एक्सपीरियंस बहुत ज्यादा होता है। तो मैं यहां पर दूसरी वैकेंसी के लिए मेनली बात करने वाला हूं। देख सकते हैं दूसरी वैकेंसी कौन सी है, फॉर हैंडलिंग ट्रेड थ्योरी, मतलब ट्रेड थ्योरी सेशन के लिए, और इसके अलावा यहां पर ट्रेड प्रैक्टिस ट्रेनिंग के लिए आपको यहां पर सुपरवाइजरी ट्रेनिंग के लिए आपको बुलाया जाएगा। देख सकते हैं यहां पर नीचे आपको इसका क्वालिफिकेशन मिल जाएगा सेकंड नंबर के लिए, जो क्वालिफिकेशन यहां पर रखा गया डिग्री आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए, मतलब आपने डिग्री या डिप्लोमा किया है किसी भी यहां पर जो इसका एरिया है, मतलब रेस्पेक्टिव एरिया से किसी भी इंस्टीट्यूट से आपने कर रखा है, और साथ ही साथ यहां पर एक से दो साल का, एक साल या दो साल का आपके पास एक्सपीरियंस है अपने पोस्ट के क्वालिफिकेशन के हिसाब से तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर आपके पास डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए और साथ में आपके पास एक या दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर सकते। या तो इसके अलावा अगर आपके पास देख सकते हैं एनटीसी या एनएसी का सर्टिफिकेट है, ट्रेड सर्टिफिकेट है और इसके साथ यहाँ पर तीन साल का एक्सपीरियंस है, तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। मतलब अगर आपके पास डिग्री और डिप्लोमा नहीं है लेकिन आपके पास यहाँ पर एनटीसी या एनएसी के अंतर्गत कोई सर्टिफिकेट है और इसके साथ ही साथ आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं उन कैंडिडेट को यहाँ पर प्रेफरेंस दिया जाएगा कि इन कैंडिडेट को जिनके पास यहाँ पर क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर सर्टिफिकेट सीआईसी का सर्टिफिकेट है उनको यहाँ पर प्रेफरेंस मिलेगा। तो अच्छा मौका है इनके लिए जिनके पास यहाँ पर सर्टिफिकेट है। चलिए दोस्तों गाइडलाइन की बात कर लेते हैं। जनरल गाइडलाइन यहाँ पर जो बताया गया है देख सकते हैं यहाँ पर जो कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे उनको यहाँ पर देख सकते हैं गुड सब्जेक्ट नॉलेज, अच्छी जानकारी, अच्छी पकड़ होनी चाहिए सब्जेक्ट की, साथ में यहाँ पर प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होना चाहिए और कम्युनिकेशन स्किल अच्छा होना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर आपको जाकर ट्रेनिंग देना है, जो अप्रेंटिस के लिए लोग आते हैं उनको ट्रेनिंग आपको देना है। चलिए यहाँ पर बात कर लेते हैं ड्यूरेशन लेक्चर कितना होगा और आपको स्टाइपेंड सैलरी कितनी मिलेगी। तो दोस्तों यहाँ पर बता दें कि आपका जो देख सकते हैं आपके अंदर टैलेंट होना चाहिए दो से छह घंटे का क्लास लेने का, मतलब आपसे दो या दो से लेकर छह घंटे तक की आपको क्लास वहाँ पर शेड्यूल के अकॉर्डिंग लेनी पड़ सकती है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जो पेमेंट आपको सैलरी मिलेगा तो यहाँ पर कैटेगरी वन की, वन की जो वैकेंसी थी उसके लिए यहाँ पर पांच सौ पचास रुपए पर घंटे आपको सैलरी दिया जाएगा। और सेकंड जो मैंने जिस वैकेंसी की मैं मेनली यहाँ पर बात कर रहा हूं उसके लिए यहाँ पर दो सौ पच्चीस रुपए पर घंटे का आपको पेमेंट दिया जाएगा, मतलब दो सौ पच्चीस रुपए पर घंटे के हिसाब से आपको पेमेंट मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं और कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर अप्लाई करने के लिए सिंपली इसका ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है उसको आपको फिलअप करना है और सभी अपने डॉक्यूमेंट अटैच करके इनके ईमेल एड्रेस पर आपको सेंड कर देना। लास्ट डेट यहाँ पर देख सकते हैं पांच सितंबर दो हज़ार बीस है, पांच सितंबर दो हज़ार बीस के पहले यहाँ पर सेंड कर देना है। ईमेल आईडी की बात कर लेते हैं तो अगर आप सेंड करना चाहते हैं अपने डॉक्यूमेंट एप्लीकेशन फॉर्म तो ईमेल आईडी यहाँ पर इनका दिया गया है। सिंपली आपको इसी ईमेल आईडी पर अपने एप्लीकेशन फॉर्म के साथ सभी डॉक्यूमेंट अटैच, अटैच करके यहाँ पर भेज देना है। तो सिंपली अब आपको समझ में आ गया होगा कौन कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। वैकेंसी का यहाँ पे कुछ बताया नहीं गया है कि कितनी वैकेंसी है, लेकिन बहुत सारे वेबसाइटों पर मैंने देखा यहाँ पर बताया जाए दो हज़ार अप्रेंटिस की वैकेंसी आई है। ऐसा कुछ भी नहीं, यहाँ पर दो हज़ार अप्रेंटिस की वैकेंसी नहीं आई है, यहाँ पर वर्कमैन और जूनियर ऑफिसर की वैकेंसी निकल कर आई है। तो देख सकते हैं यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन मिल गई हो। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो चलिए बात कर लेते हैं कैसे आप अप्लाई करेंगे। चलिए दोस्तों अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो जो सेकंड नंबर का पीडीएफ था उसको डाउनलोड करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर आपको मिल जाएगा टेक्निकल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट का ये एप्लीकेशन फॉर्म है। यहाँ पर देख सकते हैं आपको कुछ डिटेल यहाँ पर फिलअप करना होगा, जैसे कि यहाँ पर पर्सनल डिटेल है। सबसे पहले आपको नेम, डेट ऑफ बर्थ, अपना रेसिडेंट एड्रेस और पोस्टल एड्रेस आपको यहाँ पर फिलअप करना है। इसके बाद यहाँ पर contact number, mobile number, email ID आपको देना है। साथ में यहाँ पर नीचे आएंगे तो क्वालिफिकेशन डिटेल देना है। देख सकते हैं यहाँ पर क्वालिफिकेशन डिटेल में आपको बताया गया है जो भी क्वालिफिकेशन डिटेल देंगे उसका यहाँ पर फोटोकॉपी सर्टिफिकेट का आपको अटैच करना होगा इस एप्लीकेशन फॉर्म में। तो सिंपली आप यहाँ पर टेंथ ट्वेल्थ के तो ट्वेल्थ का डिटेल और उसके अलावा यहाँ पर डिप्लोमा के तो डिप्लोमा का डिटेल, डिग्री के तो डिग्री, और नहीं तो आपके पास जो भी अप्रेंटिस का सर्टिफिकेट है उसका डिटेल दे सकते हैं। चलिए इसके बाद यहाँ पर एक्सपीरियंस आपसे मांगा जा रहा है, आपके पास जो एक्सपीरियंस है एक साल या दो साल का या तीन साल का जो भी एक्सपीरियंस है अपना यहाँ पर एक्सपीरियंस डिटेल देंगे। सबसे पहले यहाँ पर नेम आप ऑर्गेनाइजेशन, किस कंपनी का एक्सपीरियंस है आप उसका नेम देंगे, कितने साल का आपको एक्सपीरियंस है और नेचर आप एक्सपीरियंस किस प्रकार के आपके पास एक्सपीरियंस है उसका डिटेल देंगे। चलिए इसके बाद यहाँ पर प्रेजेंट वर्किंग स्टेटस आप देंगे, अभी प्रेजेंट टाइम में आप क्या कर रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पर स्पेशल अचीवमेंट में आपने क्या क्या यहाँ पर हासिल किया है स्पेशल, तो यहाँ पर देंगे। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं नंबर सिक्स जो है इंटरेस्टेड हैंडल, कौन से सब्जेक्ट आप आसानी से हैंडल कर सकते हो उसका नाम देना यहाँ पर जरूरी है, आप जरूर दीजिएगा, उसी के अकॉर्डिंग आपका सिलेक्शन किया जाएगा। तो जिस सब्जेक्ट को आपको अच्छी नॉलेज हो यहाँ पर उस सब्जेक्ट का आप प्रेफरेंस दे सकते हैं। चलिए इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं आपसे पूछा जा रहा है कि कौन से पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो, यहाँ पर सिंपली पोस्ट वन या पोस्ट टू या दोनों के लिए। तो सिंपली आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो उस पर टिक कर सकते हैं या यहाँ पर नेम इंटर कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर डेट और सिग्नेचर करेंगे और सभी डॉक्यूमेंट जो भी आपका क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस डॉक्यूमेंट है इसके साथ अटैच करके इनकी पीडीएफ में कन्वर्ट करके इनके ईमेल आईडी पर सेंड कर देना है। सिंपली इतना आसान प्रोसेस है अप्लाई करने का, अगर आप इंटरेस्टेड है तो अप्लाई कर सकते हैं। चलिए दोस्तों यहाँ पर इसके बाद देख सकते हैं लास्ट जो पीडीएफ है यहाँ पर सब्जेक्ट फील्ड, कौन कौन सा सब्जेक्ट फील्ड या एरिया में आपको जानकारी होनी चाहिए, तो इसमें से देख सकते हैं यहाँ पर टोटल आपको अट्ठावन यहाँ पर सब्जेक्ट बताए गए। तो सिंपली आपको इसमें से जो है कुछ सब्जेक्ट की जानकारी होनी चाहिए तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो क्योंकि इसी के आधार पर आपको वहाँ पर जो है ट्रेनिंग देना होगा, ट्रेनिंग इसी सब्जेक्ट जो ये सब है इन्हीं सब के आधार पर आपको इन्हीं सब की ट्रेनिंग देना होगा। जो भी आपका डिपार्टमेंट है, जो भी आपका क्वालिफिकेशन उसके अकॉर्डिंग आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए और क्वालिफिकेशन होना चाहिए होना चाहिए तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों अच्छा मौका है, अगर आप यहाँ पर एलिजिबल कैंडिडेट है तो आप जरूर अप्लाई कीजिए। अच्छा मौका यहाँ पर मिल रहा है आपको, यहाँ पर लेक्चर देने का मतलब ट्रेनिंग देने का अच्छा मौका मिल रहा है और स्टाइपेंड सैलरी भी आपको अच्छी खासी मिल रही है। बस योग्यता होनी चाहिए, अगर योग्यता है तो आप जरूर अप्लाई कीजिए और अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर कोई भी फीस नहीं रखा गया और कहीं जाना भी नहीं, आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कर दीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको सभी जॉब अपडेट सबसे पहले मिल सके, साथ ही ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म से रिलेटेड वीडियो मिल सके। दोस्तों मैं बता दूं यहाँ पर बहुत सारे पोर्टलों पे, वेबसाइटों पे यहाँ पर मैंने देखा कुछ वेबसाइटों पर वहां पर बताया जाए दो हज़ार अप्रेंटिस की वैकेंसी आई, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पर कंपनी का डिटेल बताया जा रहा है कि यहाँ पर ये कंपनी दो हज़ार अप्रेंटिस कराती है जो है आईटीआई ग्रेजुएट डिप्लोमा के लिए दो हज़ार अप्रेंटिस कराती है और उसके लिए उन्हीं अप्रेंटिस जो कराती है उनको ट्रेनिंग देने के लिए यहाँ पर वर्कमैन और जूनियर ऑफिसर की वैकेंसी निकल कर आई है और सारा डिटेल मैंने बता भी दिया। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।